हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम गुरु गोविंद गिरी के बारे में अध्ययन करेंगे। गुरु गोविंद गिरी का संबंध भील संप्रदाय में होने वाले आंदोलनों से है। यूं तो इनका जन्म बंजारा जाति के परिवार में हुआ था, लेकिन इन्होंने अपना सारा जीवन भीलों के राजनीतिक और सामाजिक उत्थान में न्योछावर कर दिया। तो आइए पढ़ते हैं आज के वीडियो में गुरु गोविंद गिरी के बारे में। दोस्तों, गुरु गोविंद गिरी का जन्म 20 दिसंबर अठारह सौ अट्ठावन को हुआ था और इनका जन्म हुआ था दोस्तों बासिया ग्राम डूंगरपुर में। ये जाति से बंजारा थे। दोस्तों, इनकी जाति आपको विशेषकर याद रखनी है क्योंकि एक बार परीक्षा में यह क्वेश्चन पूछा जा चुका है, इसलिए इनकी जाति लोग सभी लोगों ने वहां पर भील टिक कर दी थी, लेकिन ये भील जाति के नहीं थे, ये बंजारा थे। कोटा बूंदी अखाड़े के साधु राजगिरी को इन्होंने अपना गुरु बनाया। वैसे तो ये स्वामी दयानंद सरस्वती और आर्य समाज से प्रेरित थे, लेकिन इन्होंने जो अपना गुरु बनाया वो कोटा बूंदी अखाड़े के साधु राजगिरी को बनाया था। इनका जीवन परिचय देखते हैं यहाँ पर। गोविंद गिरी के स्वयं के शब्दों में मुख्य शिक्षा इस प्रकार है। दोस्तों, इन्होंने अपने जीवन में जो शिक्षा का महत्व समझा और भीलों को जो इन्होंने शिक्षा का महत्व समझाया वो इस प्रकार है। उस समय मैं निर्धन, विनम्र और जंगली भीलों के मध्य रहता था, जिन्हें सृष्टिकर्ता का कोई ज्ञान नहीं था। भील शुरू से ही अनपढ़ और अनपढ़ थे। उन्हें बेगार और जो इस तरह की व्यवस्था थी उसके बीच में वो फंसे हुए थे, तो इसलिए उन्हें किसी तरह का कोई ज्ञान नहीं था और ये उन्हीं के बीच में रहते थे। जो मेरी झोपड़ी पर आते उन्हें मैं स्वर्णों की तरह आचरण करने की सलाह देता था। जो भील इनकी झोपड़ी पर आते थे उनसे ये कहते थे कि आप उच्च जाति वाले लोगों की तरह व्यवहार करो ताकि आप में अच्छे आचरण आएंगे। मैंने उन्हें सत्य और धर्म का रास्ता दिखाया एवं उन्हें भगवान की पूजा करने, चोरी न करने, दूसरे के साथ शत्रुता न रखने, समान पिता की संतान मानकर सबका आदर का आदर करने तथा अन्य के साथ शांतिपूर्वक रहने एवं अपने जीवन व्यापार हेतु कृषि करने, वीर वंतरा भोपा आदि में विश्वास न करने, बल्कि इनसे परित्राण हेतु धुनी व ध्वज स्थापित करने एवं इनकी पूजा करने का उपदेश देते थे। दोस्तों, ये भीलों को समझाते थे कि सत्य के धर्म पे चलो, सत्य की राह पर चलो, आपको भगवान में विश्वास करना है, ना कि अन्य झाड़ फूक में, ओझा में, भोपा में, इन लोगों में विश्वास नहीं करना है। आपको सिर्फ एक भगवान को मानना है।
आपको धूप देनी है। धूनी का मतलब होता है धूप देना और हवन करना। होम कहा जाता है हवन करने को। होम करना है, धूनी जलानी है, ध्वजा लगाना है, इस तरह के धार्मिक अनुष्ठान करने हैं। आपको झाड़ फूंक से बचना है, लूट कसोट नहीं करनी है, सभी को अपने समान मानना है, सबका आदर करना है। इस तरह की सामाजिक उत्थान करने का कार्य यह भीलों का किया करते थे। भीलों को समय समय पर समझाया करते थे, क्योंकि यह चाहते थे कि भील किसी ना किसी तरह से जो सामंत प्रथा का शिकार है, सामंतों का शिकार है, वह ना रहे और यहाँ पर उन बेगार प्रथा से वो मुक्त हो जाए। तो इनकी ऐसी मान्यता थी। गोविंद गिरी और samp sabha. गोविंद गिरी ने सन 1905 में samp sabha की स्थापना की। दोस्तों, यह एक सभा थी जो गोविंद गिरी के द्वारा चलाई गई थी 1905 में। इसका उद्देश्य क्या था? इसका उद्देश्य इतना था कि भीलों में राजनीतिक और सामाजिक जागृति को पैदा करना, उन्हें संगठित करना, जो भीलों में कुरीतियां व्याप्त थी उनको मिटाना, उनमें राजनीतिक और सामाजिक जागृति पैदा करना, उनके हितों की रक्षा वो कर सकें, उनको अपने हित बताना, जिससे भीलों में सामंतों की बेट बेगार करना बंद कर दिया। जैसे जैसे भीलों में जागृति पैदा होती गई, उन्होंने जो सामंत लोग थे उनके प्रति बेट बेगार करना बंद कर दिया। इससे क्या होगा दोस्तों, इससे शासक वर्ग के अंदर एक भावना जाग जाएगी कि भील तो समझदार हो गए हैं, वो हमारी बात अब नहीं सुनेंगे। तो भीलों के प्रति शासकों का व्यवहार बिगड़ने और बिगड़ता जाएगा। गोविंद गिरी और Bhagat panth. गोविंद गिरी जी ने सन 1911 में Bhagat panth चलाया। इनके द्वारा चलाया गया एक पंथ था, एक तरह से समाज मान लीजिए, इनके द्वारा चलाया गया एक धर्म था जिसका नाम दिया इन्होंने Bhagat panth. 1908 के बाद धीरे धीरे गोविंद गिरी का प्रभाव राजस्थान के साथ साथ गुजरात क्षेत्र में भी फैलने लगा। दोस्तों, ये जिस तरह से कार्य कर रहे थे, भील इन्हें अपना नेता मानने लग गए थे और भील इनकी बात काफ़ी सुनते भी थे। तो भील संप्रदाय के लोग ज़्यादातर डूंगरपुर और बांसवाड़ा में रहते थे राजस्थान में तो, लेकिन जो गुजरात क्षेत्र था, जो राजस्थान से जुड़ा हुआ था, उसमें ईडर और सूरत जिले तक भी भीलों की अच्छी तादाद थी। तो वहाँ तक के लोग इनकी बात मानने लग गए थे। भीलों में एक भावना आ चुकी थी कि हमारे नेता गुरु गोविंद गिरी है और वही हमारा उत्थान कर सकते हैं। तो इस कारण जो शासक वर्ग था उनके अंदर ये भावना आ चुकी थी कि भील अपना खुद का राज्य स्थापित करके ही मानेंगे। तो इसकी शिकायत जो स्थानीय राजा थे डूंगरपुर और बांसवाड़ा के, वह अपने अंग्रेज अधिकारी से करते हैं और अंग्रेज अधिकारी पॉलिटिकल एजेंट हुआ करता था। पॉलिटिकल पॉलिटिकल एजेंट से बोलेंगे, पॉलिटिकल एजेंट उनके ऊपर जो एजीजी हुआ करता था उनसे कहेगा। तो इस तरह से राजा अपनी बात एजीजी तक ले जाएंगे।
और शिकायत करेंगे भीलों के बारे में। तो भीलों के बारे में जब शिकायत होगी तो वह सबसे पहले देखेंगे कि इनका नेता कौन है जो इन्हें भड़का रहा है हमारे प्रति। तो ये क्या करेंगे, इनके नेता को पकड़ने का प्रयास करेंगे। तो इनके नेता थे दोस्तों गोविंद गिरी। तो ये गोविंद गिरी को पकड़ने का प्रयास करेंगे। गोविंद गिरी शुरू में हाथ नहीं आएंगे तो उन्हें ये देश निकाला दे देंगे। जब गोविंद गिरी को राज्य से निर्वासित कर देंगे तो गोविंद गिरी गुजरात में रहने लग जाएंगे और गुजरात के अंदर वह खेती भी करेंगे। उकरेली में जाकर, उकरेली एक गाँव है, वहाँ पर वो खेती का कार्य भी करेंगे। फिर वह कुछ समय बाद वापस से राज्य में आने की कोशिश करेंगे तो अंग्रेज उनको पकड़ लेंगे। सरकार द्वारा, ब्रिटिश सरकार द्वारा उनको पकड़ लिया जाता है। पकड़कर उनको जेल में डाल दिया जाता है। कई दिनों तक तो वो इनके हाथ नहीं आएंगे, लेकिन अंततः वो उनको पकड़ लेंगे और जेल में डाल देंगे। और किसी तरह का कोई उनके खिलाफ सबूत वगैरह नहीं मिलता है तो फाइनली उनको कुछ समय बाद छोड़ दिया जाता है और उनको हिदायत दी जाती है कि अब आप राज्य में नहीं आएंगे। लेकिन गोविंद गिरी मानने वाले कहाँ थे? गोविंद गिरी ने भीलों को पास ये संदेश पहुंचा दिया कि महानगढ़ पहाड़ी पर एकत्रित हो, वह एक सभा करना चाहते थे। तो दोस्तों यह बात सभी भीलों के पास पहुंच जाती है कि गोविंद गिरी ने बुलाया है कहाँ पर? मानगढ़ पहाड़ी पर। यह मानगढ़ पहाड़ी बांसवाड़ा जिले पर स्थित थी, लेकिन बांसवाड़ा जिले में कहाँ स्थित थी? बांसवाड़ा जिले की सीमा पर। तो ज़्यादा से ज़्यादा भील वहाँ पहुँचते हैं, अपने साथ राशन पानी और सशस्त्र जो शस्त्र लेकर वहाँ पर पहुँचते हैं। अब ये बात धीरे धीरे राज्य के सामंतों और राज्य के जो शासक थे उनको भी पता लग जाती है कि गोविंद गिरी मानगढ़ पहाड़ी पर एक सभा करने वाले हैं, क्योंकि इनके भी गुप्तचर रहते हैं। अब जो राज्य के शासक थे वह इस बात को अंग्रेजों तक पहुंचा देते हैं। अंग्रेजों को ये बात पता चलने के बाद अंग्रेज तैयार हो जाएंगे और वहां पर अपनी एक सेना भेजना चाहेंगे। दोस्तों लेकिन भील किस लिए एकत्रित हुए थे? वह वहां पर एक तरह से नारियल और घी का होम करना चाहते थे, मतलब हवन करना चाहते थे और धुनी जलाना चाहते थे, क्योंकि उनको यही सिखाया था किसने? गोविंद गिरी ने। वो एक सभा करना चाहते थे, वह ये नहीं चाह रहे थे हमारा राज्य स्थापित हो, लेकिन वो तो क्या इकट्ठा होकर राज्य का विरोध करना चाहते थे, जो बेट बेगार प्रथा थी उसका, उन पर जो कुरीतियां चल रही थी, उनके खिलाफ जो शासकों का प्रतिरोध था, गतिरोध था, उसका वो विरोध करना चाहते थे। तब 8 नवंबर 1913 को एजीजी के आदेश से सेना वहां पर पहुंची और 17 नवंबर को पहाड़ी को घेर लिया। जो वहां पर सेना पहुंची उसमें मेवाड़ भीलकोर बटालियन की दो बटालियन थी, उसमें एक तो थी 104 वेलेजली राइफल और दूसरी थी सातवीं राजपूत रेजिमेंट। तो दो कंपनी पहुंची वहां पर मेवाड़ भीलकोर की। मानगढ़ पहाड़ी को चारों ओर से घेर लिया गया, भीलों को बिल्कुल भी भागने का मौका नहीं दिया और 17 नवंबर को पहाड़ी को घेर कर बहुत गोलियों की बौछार की गई, जिसमें लगभग 1500 भील मारे गए। दोस्तों इसको राजस्थान का जलियांवाला बाग कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर जो घटना हुई वो बिल्कुल जलियांवाला बाग जैसी हुई थी। पूरे देश में इस घटना की आलोचना हुई।
जितने भी लोग थे पढ़े लिखे, उन्होंने इस घटना की बहुत आलोचना की। गोविंद गिरी को इसके बाद गिरफ्तार कर लिया गया और उन्हें अहमदाबाद की जेल में रखा गया। कहाँ रखा गया दोस्तों? अहमदाबाद की जेल में, और उन्हें फांसी की सजा सुनाई गई, लेकिन बाद में उनकी सजा को कम कर दिया गया और सात वर्ष के बाद उन्हें छोड़ दिया गया। दोस्तों, सात वर्ष के बाद लगभग प्रथम विश्व युद्ध के बाद उन्हें जेल से छोड़ दिया गया था और उन्हें डूंगरपुर और बांसवाड़ा राज्य में सेवा में प्रवेश नहीं करने दिया गया, उसके ऊपर उनके रोक लगा दी गई। इसके बाद दोस्तों गोविंद गिरी अपना तमाम जीवन कंबोई गुजरात में व्यतीत करेंगे और आजीवन ये वहीं रहेंगे और इनका देहांत 1931 में वहीं हो जाएगा। इस घटना के बाद जो राज्य थे बांसवाड़ा और डूंगरपुर, वहाँ के राज्यों के शासकों ने कहीं ना कहीं भीलों की बातों को आंशिक ही माना, लेकिन उनके ऊपर होने वाले अत्याचारों को माना और उन्होंने जो जो गोविंद गिरी के द्वारा उसमें संशोधन करना चाहते थे वो उन्होंने किए आंशिक रूप से। तो गोविंद गिरी इस तरह से भीलों के लिए उनका अपना जीवन न्यौछावर किया उन्होंने और भीलों के लिए सदा वो तत्पर रहे कार्य करने के लिए। ये थे हमारे गुरु गोविंद गिरी। दोस्तों, इस वीडियो में मैंने बहुत से मानगढ़ पहाड़ी से रिलेटेड फैक्ट्स नहीं डाले हैं क्योंकि हम यहाँ पर इनका आंदोलन नहीं पढ़ रहे हैं, गोविंद गिरी की जीवनी पढ़ रहे हैं, उनके बारे में पढ़ रहे हैं, तो उनसे रिलेटेड मैंने ज़्यादा से ज़्यादा फैक्ट्स को यहाँ डालने की कोशिश की है। बल्कि मैंने यहाँ पर भगत आंदोलन और samp sabha से रिलेटेड ज़्यादा फैक्ट्स नहीं डाले हैं कि प्रथम अधिवेशन कब हुआ, क्योंकि ये यहाँ इंपॉर्टेंस नहीं रखते। यहाँ पर गुरु गोविंद गिरी इंपॉर्टेंस रखता है। जब हम आंदोलन पढ़ेंगे भील समाज के, वहाँ पर उन सभी फैक्ट्स को वहाँ देखेंगे। ठीक है दोस्तों, तो आज हमें बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो दोस्तों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को शेयर करें। आप जितना इसको सब्सक्राइब करवाएंगे मैं उतने ही अधिक से अधिक प्रेरित होकर इसके ऊपर वीडियोस को बनाना शुरू करूंगा। तो धन्यवाद।